कि हैं हुलोग फ्रेंटस चलिए जानते हैं इस वीडियो में कि हम लोग सॉफटर के से अपडेट करते हैं और S-BTS में आप मोल सकते हैं S-RN BTS और आप मोल सकते हैं 4G BTS में भी और जिसमें हम लोग software update करने के जा रहे हैं उस BTS के नाम है FSMF तो इस जी ध्यान दिजिएगा तो हम लोग पहले क्या करेंगे software update करेंगे पहले BTS site manager के तुरू ठीक है चली देखिए पूरा वीडियो तो सब्सक्राइब क्या करेंगे पहले लॉग इन करेंगे हम ठीक है तो हम अपने laptop में IP हम लोग डालेंगे तो यहां से अप नेटवर्क एंट इंटरनेट सेटिंग में जाए फिर वाइफे में जा सकते हूं आप भी आपको अप्शन आएगा एथरनेट में जाएए और चेंज अड़ाप्टर अप्शन पर क्लिक क किजिए इसके बड़ एथरनेट में जाएए जanka आप एथरनेट केंवाल क्नेक केए हैं बीटियस लैप्टव में पर पट्रपर्टिम सेख यहां पर आप जाये इंटरनेट परकोल फट्रचन 4 कि यहां पर यहां पर आप डालेंगे है ठीक है फैल मैं यहां पर डालता हूं देखिए 192, 168, 129, 0 और अपका जब क्लिक करेंगे तो आपका अपका अटमेटिक सब्निक मास्क आ जाएगा फिर ओक्के करेंगे तो यहां पर नहीं होगा क्योंकि मैंने गलत यहां पर डाल के रखा है इसलिए मैं गलत डाल के रखा है ताकि आप लोग भी जब गलत डालें टो यह को पिलागे तो ये आपको बिनुट्ट ओपन होगा ठिक है तो हम इसको क्या करेंगे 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 इं Cel suffering भी दिख लिटा रहा है तो यहां पर हमको क्रेट नहीं है और करना ओ ध्यान दिज एक जो अश्यार्य आप लैप्तोप में जैसे यहां एक जादे रखना है तो यहां पर 129 डाले हैं तो आपको एक घटा और बढ़ा सकते हैं अब यहां पर जाना है वेट्या साइट मनेजर में और वहां से हम लॉगिन करेंगे यह जो सॉफ़वर आपको लेप्टोप में इस्टॉल करना पड़ेगा यह आपको नौक्या के थ्रू मिलेगा यह सॉफ़वर और यहां पर आपको आप एड्रेस में लोकल ही रखना है ठीका यूजर नेम में डालना है नेमो एडमी और पास्वर्ड में डालना है नेमो यूजर उसके बाद कनेक्ट पर क्लिक कर देना है यहां पर देखिए चेकिंग एलिमेंट मैनेजर भर्जन है ठीक है उसके बाद यहां पर देखिए फिर कंटिन करना है कुछ लीगल नोटिस था और स्टार्टिंग एलिमेंट मनेजर इस अभी में ग्रेंट टीक लग जाएगा ह dai कंसी एर कंट कर लेता है यहां पर है यहां पर रवीट किजीए आप है और यहां पर आपको ऑल वेज़ पि क्लिक करना है कि क्लिक करेंगे त अब कि अवक का जो वेंड़ा हो गया आपका यह देख सकते हैं यह पीज हैंक इसको पहले करें और क्लोज कर दीज़े हैं अब देखिए आपका जो टॉप बार है तो क्लोज किजिए आपका टोप वार है तो वहां पर देखिए शॉफ्वेर का अप्शन है वहां पर जाईए और सॉफ्वेर भाजन टू बीटियस साइट में जाईएगा ठीक है और देखिए यहां पर करेंट भरजन भी आपको सोग कर रहा है तो यहां पर ब्राउज किजिए में तो यहां पर आपको लोकल डी में मैंने सॉफ्टर रखा है और जितने भी सॉफ्टर है आपने लेप्टप पे एक जगा रखे ताकि अच्छा होगा और मैं यह बोड़ा फोन का 4G का सॉफ्टर अप्डेट कर दा यहां पर देखिए चार सॉफ्टर मैं 76 का अप्डेट करूंबा तो यह डी कंप्रेश हो रहा है फाइल ठीक कुछ यहां पर कुछ मिनट अपको लगेगा और उसके बाद जो है फिर अप्डेट का अप्डेट का अप्डेट पर क्लिक करेंगे तो सॉफ्टर डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाएगा आपके BTS में और यहां पर ध् क्या होता है अगर बीच में स्टक हो गया अगर हाप सफ्टर अप्लोड अप्लोड हो आपकी BTS में हाप नहीं हो तो में भी आपका जो है टाइम लेगा तो मैं कुछ वीडियो स्किप भी करूंगा यहां पर ताकि आप को ज्यादा टाइम ने लगए इस वीडियो को पूरा देखने में और हाँ दोस्त अगर आप नियू है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए कि इसे मेरा हुसला बढ़ता है चल सूरी और में आपके लिए च च वीडियो लाता हूं बना पर कि अच्छी दिख सकें और आप से आप इंट्रीवु देख सकें काम करने के लिए को क्aking दिक्कत न हो सके है एक सब्सक्राइब से देखना है और यहां पर आप देखिए कम्पलीट हो गया तो यहां पर अप्डेट पर आपको क्लिक कर देना है थीक है देखिए यहां पर प्रोग्रेस है अपका यहां पर आपको 16-20 मिनट इसके बीच में लेता है कभी-कभी जादा भी ले लेगा तो इस पोई दिकत नहीं है ऐसा नहीं कि आपका मतलो कुछ इस हादवर फॉल्टी इसक लिए जादा ले रहा है कभी-कभी क्या होता है कि कोई जो बीटियस उसमें सॉफ्टर लेन में प्र टाइम लेता है और रिशेट में भी टाइम लेता है तो वेट किजीगा वट ज्यादा नहीं आपको 20-20 मिनट तक वेट कर सकते हैं इससे ज्य किजिए उसको पावर को ओफ किजिए और फिर ओन किजिए और नहीं तो आप इस विंडो को क्लोज करके फिर से आप उपन करके देख भी सकते हैं कभी-कभी क्या होता है कि दोस्त रिशेट जैसे यहां पर रिशेट ले रहा है यह रिशेट लेते रहे जाएगा आपका 30-35 ठीक है तो आप वेट करते रहीएगा कि कभी-कभी-क्यों खतम होगा लेकिन नहीं होता यह हैं हो जाता है तो इससे क्या होगा कि इसको जो हैने क्लोज कर दिजिएगा ठीक है और फिर से जो है अन्यू मतलब इचिया साइट में देर को लॉग-इन करके देखेगा लोग- में तो फिर से लोग इन करके देखेगा ऐसा मेरे साथ बहुत सा साइट पे हुआ है मिसल में आपको बता रहा हूं क्यूंकि जनरली ऐसा होता है तो इंजिनियर लोग क्या करते हैं हाड़वर रिकोड फॉल्टी भूसित कर देता है ऐसा नहीं है कुछ आपको ट्रबल सुटि ही आप 25 मिनट तक लेथे यहां पर राटरी नहीं करना आपको ध्यान देना है यह पर रिक कभी नहीं करना तो फिर से स्टाट हो जाएगा ते केंसल किजिए और यहां पर जो है फिर से एक बढ़ लॉग इन करके देख लिए ऐसे ही मैं आपको बोल रहा हूं आप यहां पर लोग इन कर से दे सकते हैं क्योंकि आगर यह बीटी रस वी पोट हो कर आप को एकक्टिव होता है तो यहां से और चेकिंग एलिमेट वार्जन वह उसमें आप रोटेट करती हुए जाएगा तो हम इसको क्या करेंगे सो केंसिल कर देंगे और केंसिल करने के बाद इसको क्लोज कर देंगे और हम लोग जाएंगे गूगल में वहां यहां पे हम लोग डालेंगे और यहां पर आपको अडवांस में जाना है अडवांस के निचे आपको आगा प्रोसीड और आपका आप अड्रेस रहेगा ठीक है वहां पर आपको क्लिक कर देना है क्लिक करने के बार देखिए स-bts-element-manager आपको खुल गया ओओ आपका था-bts-site-manager ठीक है और यह आपका s-bts-manager क्योंकि यह जो है आप यह जो है एस-bts-element-manager यह यूज करता है लॉग इन करने के लिए ठीक है तो आपको सेम योजन ने में पासवर्ड यहां भी डालना है और लॉग इन करना है लॉग इन करने के बाद देखिए जो है आपका आपको सफ़्वर दिखाएगा यहां पर कुछ देरी में अपडेट होने में तुझा टाम रिखता है जैसे शॉफवर पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहां पर आपका सफ़्वर जो सफ़्वर अपने अपडेट किया था और इस तरह से दोस्त हम लोग software update करते हैं asrnbts में i mean fsmap में जब आप fsmap को asrnbts के लिए यूज़ कर रहे हैं और asrnbts में आप 2g 3g 4g यह सभी technology आप चला सकते हैं ठीक है और इसमें gps भी आप connect कर सकते हैं यहां पर देख सकते हैं आप आपका यह देखिए fsmf है ठीक है और fsmf आपने दो fbc card अपने इंस्टोल करके रखा है यहां पर one है यहां पर two है तो यह आपको software update जैसी करेंगे आप यहां पर sbts element manager को login करेंगे तो हम दो देखेंगे sbts का commissioning और इसमें हम लोग एक समल फाइल के से upload करते हैं तो यहां चलिए क्लिक किजिए इस पर और यहां पर यहां पर नेमो एड़िन डालिये और पासर डालिये नेमो यूजर उसके बाद आप लॉगिन पर क्लिक कर दिए तो यहां पर देखेंगे यह सॉफ़वर पर क्लिक करेंगे फिले यहां पर आपका 76 जो लास्ट में देखेंगे सॉफ़वर भर्जिन है तो हम क्या करेंगे क्योंकि Acer and BTS में हम मैनुवली पारमीटर अपडेट नहीं करते हैं तो हम लोग इसमें हम लोग तो वेट कीजिए आप ठीक है हाइलाइट होने के बाद उस पर क्लिक कीजिएगा तो स्टार्ट हो जाएगा आपका XML अप्लोड होना तो वेट कीजिए यहां पर देखेंगे आया है LWG 107 और अप्लोड करना पड़ेगा तो में इसको हम अप्लोड कर देते हैं अप्लोड होने के बाद यह पूरा यहां से गाइब हो जाएगा उसके बाद आपका स्टार्ट और अप्डेट का यह हालाइट हो जाएगा ठीक है दोस्त टो जी ऐख थीजी और फोर जी तीनो टेक्नोलोजी आप चला सकते हैं ठीक हैं यहां पर जो है अप्लाइब हो तो यहां पर स्टार्ट अप्डेट का अप्सटन हालाइट अप्लाइट हो गया देखेंए यह स्टार्ट अप्डेट ले लिया आपका सौफ्टर ले लिए और यहां पर आपको configuration होगा विए configuration के बाद फिक्से रीशिट होगा जनरली जब आप एसरेंग वीडियो का commission करेंगे तो कम से कम से आपको आधा घंटा का time लेगा लेकिन इस वीडियो में मैंने बहुत सा skip किया है तो skip जो है मैंने किया है जो reset वाला time है उसको मैंने किया है ताकि आप video को लंबा आपको देखना ना पड़े तो यहां पर देखिए validation ongoing हो रहा है कभी कभी क्या होता है कि यहां पर आपको error आ जाएगा तो error आ जाएगा तो इसका मतलब है कि आपके XML file में कुछ error है कुछ आपको parameter उसमें wrong है ठीक है तो आप XML file को फिर से check करवाईए और फिर से upload कीजिए फिर भी नहीं हो रहा है तो activity मतलब troll sorting कर सकते हैं और ध्यान रखिए गा कि जिस site का I mean XML file है उसे site पर upload कीजिए आएसा नहीं कि दूसरा site के XML file आप किसी और site पर update कर देजिए तो उससे क्या होगा कि आपका site owner नहीं हो पाएगा क्योंकि जो media जो path जो define किया जाता है अपका इस parameter के हिसाब से किया जाता है कि इसमें भेलेन रहता है अपका IP address रहता है सब कुछ रहता है देखिए यहां पे जो है एक्टिव हीट पारामीटर हो रहा है और आपका resetting लेगा आपका sbts element manager पर देखिए आप ओन गोईंग है और ध्यान में रखिए कि जब भी आप XML फाइल अप्लोड कर रहे हैं तो आपको bts को power off नहीं करना है और लेन केबल को प्रोपर अपको connect करना है ऐसा नहीं कि आपको लेन केबल लूज हो आप आपको प्रोपर चिक करना अपने laptop के end भी और bts के end में भी में अपको पता है जहां पर fsmf में हम LMP पोर्ट में अपका लेन अपना लेन के बलक को connect करते हैं देखिए रिसेट लेन एक बाद देखिए यहां पर स्टार्ट ओन गईंग इनेविलिंग आर्पी 3 स्विच ठीक है आप से दिखते हैं आईसा नगर टीवी और bts id देख सकत कि यहां पर सफ्टर एंड कॉंफिडेशन अप्डेट हम लोग ने यहां पर देखिए यहां पर वर्चन देख सकते हैं अप एक टीव और पेसी दोनों दिया हूँ है देखिए अपस fsmf को ग्रीन हो गया और यह आपको gps है fygb ठीक है यहां से अप सिरियन लमर भी चेक कर सकते हैं fsmf ग्रीन है तो बाकी का भी आपका बीवी सी आर अंसी एपीसी यह आपको होगा तभी आपका साइट ओनेर होगा तब क्या करते हैं मोनेटिंग में जाके और ip connectivity हम लोग चेक कर लेते हैं यहां पर देख सकते हैं कौन सा आपका IP पास हो रहा है ठीक है ऐसे आपको आपके चेक करते ही कौन सा आपका पास हो रहा है नहीं हो रहा है ठीक है तो इसमें जो उपर वह देख रहे हैं ठीक है वह पास नहीं होगा क्योंकि जेनरली जो है 2G के लिए है अधर टेकनोलोजी के लिए और डिफाइन किया गया है वह आपकी फ्यूचर के लिए लेकिन जो 3G और 4G के लिए यहां पर देखी पास होगा मेन MME 0 और मेन MME 1 जो है पास हो गया है नीचे आपका रोटिंग गेटवेव भी पास होगा आपका यहां पर आपको आकर टेस्ट कर लेना है कौन सा पास हो रहा है नहीं हो रहा है अगर का आपको confusion है तो आप अपने remote में भ पूछ सकते हैं कितने IP को पास होना जुरूरी है अगर 3G और 4G आपको on-air नहीं होता है तो यह दिखिए अपका टेस्टिंग हो रहा है गेट भी टूर की जुरुत नहीं है इसलिए फैल चला गया और अपका 3 के जुरुत इसलिए पास हुआ है ठीक है तो टोटल अपका 6 जो है पास हुआ है और यहां पर फिरसे आई साइट मनेजमेंट में और नेचे देखिए आपका FRGU जो आरफ मोडल ओ डिटेक्ट कर गया है ठीक है लेकिन उसको भी ग्रीन होना ज़रूरी है और ग्रीन नहीं हुआ है और यहां पर इनकंपरिबल सॉफ्टर वर्जन का एलाम आ गया है तो आपको जो है सॉफ्टर फिरसे अफडेट करना पड़ेगा तभी आपका साइट ओनेर होगा एक्चुली में इस साइट पर हुआ क्या था कि सिस्टर मोडल फॉल्टी चला गया था तो हम लोग सिस्टर फिरेसे जो मेरा जो आरफ मोडल में जो वए अलग था ठीक है फिक है और लास्ट में था 200 थो ठीक है तो क्या करें यहां से अपडेट करेंगे ठीक है यह भी आपको टाइम लेगा अपडेट होने में क्योंकि यह जो है 200 का सफ़र आपके BTS और RF model दोनों में अपडेट हो जाएगा उसके बाद अपडेट होने का बाद है तो मैं यहां पर वीडियो का स्किप्ट किया हूँ तो जॉल्दी देखने की मिलेगा मतलब साइट कैसे ओनेर होता है कुछ आपको मतलब यहां पर प्रोसीजर है वह आपको देखना बहुत जरूरी है जिसे इस तरह से डाउनलोडिंग फाइल हो रहा है तो यह आपका 1% से स्टार्ट होता है हंडेट परसेंट तक होता है तो यहां पर आपको यह भी देखना होगा जिसे इस तो आप जो है एक पार न्या सॉफ़वर अप्डेट करके देखिए और न्या जब सॉफ़वर अप्डेट करेंगे तो इसमें आपको 16-20 मिनट का टाइम लगेगा आपको सॉफ़वर अप्डेट करोने में सॉफ़वर अप्डेट अपका मतलग कमी समय में हो जाता है अपका 10-12 मिनट में हो जाता है 10-15 मिनट इस टेकिंग टाइम टू रीशेट अगर अब जब रीशेट लेगा तो उसमें यह टाम लेता है देखिए 92 गे 93 परसेंट होगे अपका 94 परसेंट है और इसी तरह से हंडेट परसेंट हो जाएगा हंडेट परसेंट के बाद यह आगे बढ़ेगा दूस्त मैं आपको फिर इस में ब्ता चाहूं कि यह देखिए 7 बिटियों से इसको में प्रोकर स्टेश बोलते हैं इस इस में में आप टो जी त्रेजी फॉर्जी तीनों चला सकते हैं अगर अब चाहेंगे किसी भूरी चला सकते हैं आपको चलाना ऐसे deep keep चला सकता हैं डूजिवित चला सकते हैं ओर क्षाक्षन के ऊपर ठीक है तो जो आपका ऊफ फर. चू है जो रेडियो है जो थीजी और 4G only support करता है तो ध्यान दिजिएगा देखिए यहां पर signing files हो रहा है और signing file होने बाद फिर से reset लेगा एक्टिव हेट हो गया software आपका देखिए यहां पर green card लग गया अभी देखिए जो है plan प्लान भर्जन में आपका 200 यहां पर शो कर रहा है ठीक प्लान भर्जन में 200 और एक्टिव में आपका 76 है आपका एक्टिव में यह software आजाएगा 200 ठीक है तो अपका BTS जो है आम इन ओनेर हो जाएगा अपर देखिए reset ले रहा है अगर आप इंजिनियर है और आप एजबी एसस काम कर रहे हैं और एजबी एसस काम कर रहे हैं तो आपके पास hardware अबलेबल रहता आपके warehouse में तो आप पहले भी आप software को update कर सकते हैं ताकि अगर आपका hardware faulty किसी साइट पे हुआ है तो swap करने में टाइम नहीं लेगेगा तो आप पहले भी रख सकते हैं अगर आप hardware को hardware में software update करेंगे तो इस तरह से आपका hardware भी टेस्ट हो जाएगा I mean faulty है या okay है तो यह सब करना ज़रूरी है जब हम BSS में काम करते थे तो मेरे पास बहुत सा system module लाता था तो मैं क्या करता था पहले ही उसको power दे के उसमें software update कर के रखता था अगर कहीं भी faulty होता था तो उसको हम तुरंत replace कर देते थे ताकि मेरा time भी बचता था और आउट इस जो side down होता है उसका outage भी हम बचा लेते थे जो new engineer इस video को देख रहे होंगे उसको समझ में नहीं आएगा उतना लेकिन जैसे जीसा ही आप काम करेंगे तो आपको पूरा समझ में आएने लेगा देखिए यहां पे जो है resetting sbts ले लिया यहां पे ठीक है तो यहां से ही आपका configure और reset लेगा नहीं configure जो आपका x-mail के लिए होता है तो यहां से जो है आपका reset होके कतम हो जाएगा देखिए यहां पे हो गया और यहां पे आप जो है आपका start-up ongoing हो गया enabling rp3 switch rp3 अपका जो है optical cable का जो है वो मतलो जो आपका fsm-up से आपका radio में connect है वो enable हो रहा है और enable होगा तो जैसे ही आपका FRGU आपका visible हो जाएगा आपके system module में आपका fsm-up जो है यहां पे green हो गया है तो बाकी के जो card है वो भी आपको green होगा और आपका fyg इसके उपर में आपका frg visible होगा देखिए यह लो हो गया आप विजीबल होगा यहां पर में आपको बता देखिए अब क्या होता है कि आपका GPS detect नहीं हो रहा है तो आपका 4G भी ओने नहीं होगा ठीक है रोट डिपिंट करता है कि आपका XML किस परकार से बनाया गया है देखिए यहां पर आपका frg visible हो गया ठीक है अब कोई भी मतलब कलर वहां पर आप नहीं देखिए कोई भी LED नहीं देखिए अब यहां पर ग्रीन आ गया ग्रीन मतलब का frg ready है ठीक है अब आपका a bbc green होगा और a bbc2 green होगा फिर आपका rnc और lte green हो जाएगा उसके बाद जो है आपका मतलब 3g 4g owner हो जाएगा यह देखिए आपका a bbc1 a bbc2 green हो गया ठीक है और यहां पर देखिएंगे यह दोनों green हो गया है कि अब बीवीसी में जो केबल करनेक्ट करते हैं दोस्त fsmf2 a bbc उस भी ध्यान में रखेगा कोन से केबल कहां पर करेक्ट होता है कभी कभी क्या होता है कि अगर रॉंग करेक्ट कर देते हैं तो आपका a bbc green नहीं होगा तो वह ध्यान रखेगा थ्वड़ासा टाइम लेता है अब को वीट करना पड़ेगा देखिए आपके बीटीएस जो है सेटप बीटीएस ओने रहो गया आप निचे में हम आकर देखेंगे तो मेरा जो है ओनेर हो जाएगा यहां पर देखिए ओनेर हो गया ठीक है दोस्त कर दो कर दो